Hello everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल pupil teacher पे। UTET परीक्षा की तैयारी को ध्यान में रखते हुए आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करूंगी जो कि UTETPaper2 के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो शुरू करें। अगर इससे पहले के पार्ट आप लोगों ने नहीं देखे और साथ ही साथ अगर आपको UTET के प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करने हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में इन सभी वीडियोस की लिंक मिल जाएगी। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, in a typical plant cell the position of nucleus is. एक प्लांट सेल के अंदर न्यूक्लियस की क्या पोजीशन रहती है ये हमसे पूछा गया है। अगर मैं आप लोगों के सामने एक प्लांट सेल को ड्रॉ करूं तो प्लांट सेल हमें देखने में कुछ ऐसा लगेगा जिसमें यहाँ पे दो वॉल होती है, जिसमें से एक यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का काम करती है जो कि एक तरीके से सेल के अंदर और सेल के बाहर क्या चीज़ें आएंगी वो चीज़ें यहाँ पे अलाउ करती है। इसके बाद यहाँ पे सेल वॉल भी प्रेजेंट होता है जो कि सेल के प्रोटेक्शन के लिए होता है। अब देखिए इसमें यहाँ पे पूछा गया है कि न्यूक्लियस की पोजीशन क्या रहती होगी और हमें चार अलग-अलग ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सेंट्रल, यानी कि न्यूक्लियस बिल्कुल केंद्र में होता है, तो देखिए ये ऑप्शन यहाँ पे गलत है। इसके अलावा सी जो ऑप्शन है वो भी यहाँ पे गलत है, जो कि यहाँ पे बोल रखा है बेसिल, यानी कि इसके बेस में पाया जाता है, न्यूक्लियस जो है वो बेस में नहीं होता। तो देखिए ये सी ऑप्शन भी यहाँ पे इनकरेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा जो बी ऑप्शन है ये यहाँ पे पेरिपियल बोला गया है, यानी कि परिधि में। ये कुछ ऐसा होता है, ये आपको न्यूक्लियस जो है कुछ इस पोजीशन में आपको बिल्कुल सेंटर में नहीं बट थोड़ा सा साइड में आपको दिख जाता है। इस क्वेश्चन का बी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। यहाँ पर हमसे पूछ रखा है कि कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनल होता है जिसे हम power house of the cell के नाम से जानते हैं। तो देखिए यहाँ पे सेल का दूसरा एक और क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे पूछा गया है power house of the cell. Power house से हमें ये समझ में आता है कि सेल के अंदर होने वाले सारे कार्य के लिए जितनी एनर्जी चाहिए होती होगी ये उसे प्रोवाइड करता होगा, और power house of the cell जिसे बोला जाता है वो है माइटोकॉन्ड्रिया, जो कि हमें डी ऑप्शन में दे रखा है। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर ए, बी और सी ऑप्शन नहीं हो सकता है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया, जिसे हम power house of the cell के नाम से जानते हैं। और एनर्जी ये किस फॉर्म में रिलीज करता है, ये एटीपी के फॉर्म में एनर्जी रिलीज करता है। ये एटीपी है क्या? एटीपी को हम एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के नाम से जानते हैं, जो कि एनर्जी करेंसी मानी जाती है हमारे सेल के अंदर। इसके अलावा अगर हमसे पूछे सुसाइडल बैग ऑफ सेल किसको बोलते हैं, तो ये लाइसोसोम को बोला जाता है, ये भी एक सेल ऑर्गेनल है। इस क्वेश्चन का डी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। तीसरे प्रश्न में हमसे पूछ रखा है the longest stage of mitosis is. तो देखिए मिटोसिस क्या होता है पहले ये समझते हैं। जब कोई सिंगल सेल हमारा डिवाइड हो जाता है और यहाँ पर हमारे सामने दो डॉटर आइडेंटिकल न्यूक्लियस यहाँ पे तैयार करता है। तो यहाँ पे इस प्रोसेस को हम मिटोसिस कहते हैं, यानी कि एक सेल जो है वो दो डॉटर सेल में यहाँ पे डिवाइड हो जाता है, जो कि दोनों के दोनों आइडेंटिकल होते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमसे पूछ रखा है कि मिटोसिस का सबसे लॉन्गेस्ट स्टेज कौन सा होता होगा। तो देखिए यहाँ पे ये सारे स्टेज जो है वो मिटोसिस के लिखे गए। सबसे पहला जो स्टेज होता है, पहला स्टेज वो होता है प्रोफेज, जो कि सबसे लॉन्गेस्ट स्टेज माना जाता है। उसके बाद जो दूसरा स्टेज होता है इसको हम मेटाफेज के नाम से जानते हैं। तीसरा जो फेज होता है इसे हम एनाफेज, और जो फाइनल फेज होता है जिसमें एक सिंगल सेल हमारा दो आइडेंटिकल डॉटर सेल में डिवाइड होता है, इसे हम लेटोफेज के नाम से जानते हैं। ये जो पी है ये सबसे पहले आता है प्रोफेज, फिर आता है मेटाफेज, फिर आता है एनाफेज और उसके बाद टेलोफेज। तो देखिए यहाँ पर हमसे पूछा गया था कि मिटोसिस में सबसे लॉन्गेस्ट स्टेज कौन सी होती है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा प्रोफेज। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि जो वायरल डिजीज होते हैं वो इनमें से क्या है। तो देखिए ये जो दूसरा ऑप्शन दे रखा है प्लेग्यू, ये एक तरीके से बैक्टीरियल डिजीज माना जाता है, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर नहीं हो सकता है। इसके अलावा अगर हम देखें ये जो तीसरा ऑप्शन है यहाँ पे हमें कॉलेरा दे रखा है। कॉलेरा जो है ये भी एक तरीके से बैक्टीरियल डिजीज माना जाता है, ये वायरल नहीं होते। इसके अलावा अगर हम देखें टाइफाइड, टाइफाइड जो होते हैं ये वेक्टर द्वारा फैलते हैं, तो ये भी इस क्वेश्चन का आंसर नहीं हो सकता। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा पोलियो। पोलियो जो है एक वायरल डिजीज है। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। अब हम डिस्कस करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में हम लोगों से पूछ रखा है कौन से ऐसे विटामिन की कमी की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस डिजीज देखा जाता है, यानी कि रात को देखने की जो शक्ति होती है वो थोड़ी-थोड़ी कम हो जाती है, वो कौन से विटामिन की डेफिशिएंसी की वजह से देखने को मिलता है। पहला ऑप्शन है प्रोटीन, अगला है फैट, अगला है विटामिन ए, अगला है विटामिन सी। तो देखिए नाइट ब्लाइंडनेस जो है वो विटामिन ए की कमी की वजह से होता है। इस क्वेश्चन का सी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। यहाँ पर हम लोगों से पूछ रखा है एच आई वी एड्स, जिसे हम एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम के नाम से भी जानते हैं, जो कि एच आई वी नामक वायरस की वजह से फैलता है, यानी कि ह्यूमन इम्यूनो वायरस की वजह से फैलता है। ये कौन से सिस्टम को, यानी कि हमारी बॉडी के कौन से सिस्टम को अफेक्ट करता है। पहला दे रखा है ऑप्शन डाइजेस्टिव सिस्टम को, यानी कि पाचन तंत्र को। अगला दे रखा है रेस्पिरेटरी सिस्टम को। अगला दे रखा है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, यानी कि हमारे ब्रेन और सेंसरी ऑर्गन को। इसके अलावा यहाँ पे दे रखा है हमारे इम्यून सिस्टम को। देखिए ये जो एच आई वी एड्स है इसके वजह से हमारा इम्यून सिस्टम जो है ये वीक पड़ जाता है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो होगा डी ऑप्शन। और हमसे अगर ये पूछा जाए कि एड्स जो है ये किस वायरस की वजह से होता है, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा एच आई वी।
यानी कि ह्यूमन इम्यूनो वायरस। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। अगला प्रश्न हमारे सामने, यहाँ पर हमें एक स्टेटमेंट दे रखी है, यहाँ पे बोल रखा है to every action there is always an opposite and equal reaction, यानी कि किसी भी एक्शन का बिल्कुल बराबर अपोजिट और इक्वल रिएक्शन होगा। ये स्टेटमेंट हमें न्यूटन के कौन से लॉ में दी गई है? यहाँ पे पहला ऑप्शन है न्यूटन फर्स्ट लॉ, अगला है न्यूटन सेकेंड लॉ, अगला है न्यूटन थर्ड लॉ या फिर नन ऑफ these. तो देखिए न्यूटन के थर्ड लॉ के अंदर हमें ये बताया गया है for every action there is equal and opposite reaction, यानी कि हम जो भी एक्शन करते हैं उसका इक्वल और अपोजिट रिएक्शन हमें देखने को मिलता है। इस क्वेश्चन का सी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। यहाँ पर हमसे एक स्टेटमेंट दे रखी है और ये पूछ रखा है कि ये किसके स्टेटमेंट है, और स्टेटमेंट कुछ इस तरीके से है, the rate of doing work, यानी कि जिस रेट से हम किसी कार्य को पूरा करें उसको हम किसके नाम से जानते हैं, इसको हम पावर के नाम से जानते हैं। और क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी के अंदर पावर करके कोई टॉपिक है ही नहीं, वहाँ पे टॉपिक ही ये दे रखा है रेट ऑफ डूइंग वर्क। जहाँ पर भी रेट ऑफ डूइंग वर्क की बात करें वहाँ पर आंसर होगा पावर, और पावर की जो यूनिट होती है वो होती है जूल पर सेकेंड। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। अब हम डिस्कस करेंगे अगले क्वेश्चन को। यहाँ पर हमारे सामने इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि वो कौन सा मेथड है जिसमें हीट ट्रांसमिशन के लिए किसी भी मीडियम की आवश्यकता नहीं होती। Which method of heat transmission does not required any medium. पहला ऑप्शन है रेडिएशन, अगला है कन्वेक्शन, अगला है कंडक्शन या फिर डिफ्यूजन। देखिए यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि कौन सा ऐसा हीट ट्रांसमिशन है जिसमें किसी भी मीडियम की आवश्यकता नहीं होती। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा रेडिएशन। जैसे सोलर रेडिएशन हमारी अर्थ की सरफेस तक पहुंचती है तो उसको स्पेस में किसी भी मीडियम की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि हमें पता है स्पेस में वहाँ पे वैक्यूम है, कोई भी मीडियम प्रेजेंट नहीं होता, जबकि सोलर रेडिएशन हमारी अर्थ तक पहुंच जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा पहला ऑप्शन। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। इस प्रश्न में हमसे पूछ रखा है जैसे जैसे हम प्रेशर को बढ़ाएंगे बॉइलिंग पॉइंट वाटर का बढ़ेगा, कम होगा या फिर वो कांस्टेंट रहेगा। देखिए बॉइलिंग पॉइंट से हम क्या समझते हैं कि जो लिक्विड है वो यहाँ पे वेपराइज हो रहा है, यानी कि वो यहाँ पे भाप बन के उड़ रहा है। तो देखिए ये काफ़ी फास्ट प्रोसेस होता है, इसमें जो मॉलिक्यूल होते हैं वो काफ़ी हाई स्पीड में होते हैं और वेपराइज होते रहते हैं। और जब हम कोई एक्सटर्नल प्रेशर उस बकेट के ऊपर लगाएंगे, उस कंटेनर के ऊपर लगाएंगे, तो मॉलिक्यूल जो होते हैं वो पास आ जाएंगे और मॉलिक्यूल के पास आने की वजह से क्या होगा, वो जल्दी बॉयल नहीं होगा। तो हमें क्या करना होगा, हमें उसमें ज़्यादा हीट सप्लाई करनी होगी ताकि वो वेपराइज हो सके। तो इस हिसाब से हम कहेंगे जब हम एक्सटर्नल प्रेशर लगाते हैं तो बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पे बढ़ जाता है। देखिए एक बार और इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। हमने कहा कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है कि लिक्विड क्या हो रहा है, वेपराइज हो रहा है, और वेपराइज होने के लिए वो जल्दी जल्दी क्या करेगा, फास्ट मोशन में होगा। और जब हम एक्सटर्नल प्रेशर लगाएंगे तो ये मॉलिक्यूल काफ़ी पास आ जाएंगे, जिसके वजह से क्या होगा, ये जल्दी बॉयल नहीं होंगे और जल्दी वेपराइज नहीं होंगे। और हमें अगर इसे वेपराइज करना है तो हमें क्या करना होगा, बॉइलिंग पॉइंट को यहाँ पे बढ़ाना होगा ताकि ये जल्दी वेपराइज हो सके। इस क्वेश्चन का ए जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.